अक्सर महिलाओं को पीरियड्स आने से लगभग चार से पाँच दिन पहले से ही वाइट डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। ये जो डिस्चार्ज होता है वो एकदम सफ़ेद कलर का और चिपचिपा लिक्विड जैसा होता है। तो फ्रेंड्स, महिलाओं में पीरियड से पहले इस तरीके का डिस्चार्ज होना किस बात का संकेत हो सकता है? नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नए वीडियो में, जहाँ पर आज का वीडियो एक बार फिर से उन महिलाओं के लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है जो अभी हाल ही में प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं और जिनको पीरियड मिस होने से पहले एक अजीब तरीके का डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। इसीलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे कि कुछ महिलाओं को उनके पीरियड्स आने से लगभग चार से पाँच दिन पहले व्हाइट डिस्चार्ज क्यों शुरू हो जाता है और ऐसा डिस्चार्ज होना किस बात का संकेत होता है, इसके पीछे क्या कारण है और इसे घरेलू तरीके से कैसे ठीक किया जा सकता है। साथ ही आगे वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि पीरियड्स मिस होने से पांच दिन पहले ऐसा डिस्चार्ज होना क्या प्रेग्नेंट होने का संकेत होता है। इन सारी बातों को जानने के लिए आप वीडियो को पूरा जरूर देखिए। ये इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि पीरियड मिस होने से पहले महिलाओं को जो व्हाइट डिस्चार्ज होता है इसके पीछे क्या कारण है। सबसे पहला कारण है कि जिन महिलाओं को बार-बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, यानी कि वजाइना में बैक्टीरियल इन्फेक्शन जल्दी-जल्दी हो जाता है, उन महिलाओं को पीरियड आने से कुछ दिन पहले से ही व्हाइट डिस्चार्ज होने की समस्या शुरू हो जाती है। अगर ऐसा आपको हो रहा है तो आपको क्या है कि अपनी वजाइना की साफ सफाई का अच्छे तरीके से ख्याल रखना है। यानी कि अगर आप गंदगी रखती हैं, यानी कि अगर आप अपनी वजाइना में गंदगी रखती हैं, अच्छे तरीके से साफ सफाई का ध्यान नहीं रखती हैं, इससे आपको बार-बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है और धीरे-धीरे करके ये जो समस्या है वो व्हाइट डिस्चार्ज के रूप में बदल जाती है। दूसरा कारण है जिन महिलाओं के शरीर में क्या है पोषक तत्वों की कमी होती है, यानी कि जो महिलाएं फास्ट फूड, जंक फूड, बाहर की चीजें ज्यादा खाती रहती हैं और इससे क्या होता है कि उनके शरीर में जरूरी न्यूट्रिशंस नहीं पहुंच पाते और इन्हीं सारे न्यूट्रिशंस की कमी की वजह से उनको पीरियड्स आने से कुछ दिन पहले से ही व्हाइट डिस्चार्ज होने की समस्या शुरू हो जाती है। ऐसा होने पर आपको क्या करना है कि अपनी डाइट में फाइबर रिच फूड को ज्यादा शामिल करना है, जिससे कि आपको ये समस्या आगे चलकर ना हो। इसके साथ ही क्या है कि आपको जैसे मौसमी ताजे फल खाने हैं, ताजी सब्जियां खानी है, जिससे कि आपके शरीर में विटामिन, कैल्शियम, आयरन, इन सारे न्यूट्रिशंस की पूर्ति होती रहे। तीसरा कारण है जिन महिलाओं को यीस्ट इन्फेक्शन लगातार बना रहता है, यानी कि बार-बार होता रहता है, इससे भी क्या है कि उन्हें पीरियड आने से पहले सफेद रंग का एकदम गाढ़ा डिस्चार्ज होने लग जाता है।
चौथा कारण है, जो महिलाएं किसी बात को लेकर, काम को लेकर या प्रेगनेंसी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं, स्ट्रेस लेती हैं, तो इससे क्या है कि उनकी बॉडी में हार्मोन्स डिस्टर्ब हो जाते हैं और इसी वजह से उनको पीरियड आने से कुछ दिन पहले से ही वाइट डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। अगर आपको भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है या फिर आप छोटी-छोटी बातों पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने स्ट्रेस को मेंटेन करना है, यानी कि डीप ब्रीदिंग करनी है, योगा, एक्सरसाइज, ऐसे काम करने हैं जिससे कि आपको अच्छा लगता है और आपका जो स्ट्रेस है वो कम हो जाता है। पांचवा कारण है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार-बार जो महिलाएं अनवांटेड प्रेगनेंसी से बचने के लिए बार-बार अबॉर्शन कराती हैं या फिर उनका किसी वजह से 3 से 4 बार मिसकैरेज हो जाता है, तो इससे भी क्या है, महिलाओं को धीरे-धीरे करके उनके पीरियड आने से पहले वाइट डिस्चार्ज होना शुरू हो जाता है। इसीलिए फ्रेंड्स, पुरुषों को भी याद रखना है, लेकिन महिलाओं को अपनी सेहत का ख्याल रखना है और इस बात को याद रखना है कि अगर आप प्रेगनेंसी नहीं चाहती हैं, अनवांटेड प्रेगनेंसी से बचना चाहती हैं, तो आपको अनसेफ फिजिकल रिलेशन नहीं बनाना है। इसके साथ ही आपको याद रखना है कि जब भी आप फिजिकल होती हैं तो आपको गर्भ निरोधक उपायों का इस्तेमाल करना है, जिससे कि आपको अनवांटेड प्रेगनेंसी ना हो, क्योंकि बार-बार अगर आप अबॉर्शन कराती रहती हैं तो इससे भी क्या है कि आगे चलकर आपको पीरियड आने से पहले वाइट डिस्चार्ज होने की, यानी कि सफेद पानी आने की समस्या हो सकती है। अब जानते हैं कि पीरियड आने से पहले अगर आपको वाइट डिस्चार्ज की समस्या हो गई है तो इसके लक्षण क्या है, यानी कि आपको कैसे महसूस हो सकता है। तो देखिए, पीरियड्स आने से 5-6 दिन पहले अगर आपको वजाइना से बहुत ज्यादा सफेद रंग का गाढ़ा डिस्चार्ज हो रहा है, चक्कर आ रहे हैं, सिर में दर्द हो रहा है, थकान, कमजोरी हो रही है, प्राइवेट पार्ट में जलन और खुजली हो रही है, जब भी आप टॉयलेट के लिए जाते हैं तो आपको अपने प्राइवेट पार्ट में दर्द महसूस होता है, लगातार कब्ज की समस्या हो रही है और आपको अपने प्राइवेट पार्ट से एक बदबू सी महसूस हो रही है, यानी कि लगातार आपको बदबू आती रहती है, तो ये सब आपकी वजाइना में वाइट डिस्चार्ज होने के लक्षण होते हैं। इन्हें समझकर, इन्हें अपनी बॉडी में, अपनी योनि में समझकर आप पता कर सकती हैं कि आपको सफेद पानी की समस्या हो गई है। इसके साथ ही आपको जैसे कि पीरियड आने से पहले अपनी वजाइना में जैसे बदबू आ रही है, सूजन महसूस हो रही है, रैशेज, रेडनेस, दाने, खुजली, जलन, ऐसी समस्याएं हो रही हैं, तो ये सब वाइट डिस्चार्ज होने के संकेत होते हैं। अब जानते हैं कि अगर आपको वाइट डिस्चार्ज होने की यानी कि सफेद पानी आने की समस्या हो गई है तो इसे घरेलू तरीके से कैसे ठीक किया जा सकता है। इसका सबसे पहला तरीका है कि अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज यानी कि सफेद पानी आने की समस्या हो गई है, वो भी पीरियड्स आने से कुछ दिन पहले अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज होता है, इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, एक गिलास पानी में आपको एक टुकड़ा अदरक का डालना है, वो भी कूट कर डाल लेना है अच्छे तरीके से, और इस पानी को तब तक उबालना है जब तक ये एक गिलास पानी एक कप पानी के रूप में ना रह जाए। जब यह पानी एक कप के रूप में रह जाता है तो इसको आपको हल्का गुनगुना होने तक रखे रहना है।
और जब ये पानी गुनगुना हो जाता है यानी कि पीने के लायक हो जाता है तो इसमें आपको थोड़ा सा यानी कि आधा कटा हुआ नींबू डालना है और इसे सिप सिप करके लगातार रोजाना पीना है। ऐसा करने से क्या है कि आपको जो व्हाइट डिस्चार्ज होने की समस्या हो रही है वो ठीक हो जाएगी। इसके साथ ही क्या है कि अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज होने की जो समस्या हो रही है, जलन, रेडनेस, रैशेज, दाने, ऐसी समस्या हो गई है, तो आप अजवाइन को पानी में डालकर अच्छे से उबाल लीजिए और जब यह पानी एकदम से ठंडा हो जाए तो इस पानी से क्या है कि आपको अपनी योनि को साफ कर लेना है। इससे भी क्या है कि आपको अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से वाइट डिस्चार्ज हो रहा है या फिर यीस्ट इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है तो ये समस्या आपको धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगी। दूसरा तरीका है कि अगर आपको व्हाइट डिस्चार्ज की समस्या ये जो हो रही है, इसके इसके लिए क्या है कि आपको मार्केट में अवेलेबल टी ट्री ऑयल को खरीद के ले आना है और इसे गुनगुने पानी में डालकर गुनगुने पानी में डालकर इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फिर क्या है कि आपको कॉटन की सहायता से यानी कि कॉटन से इस पानी को लेकर अपने योनि को साफ करना है। इससे भी क्या है कि व्हाइट डिस्चार्ज की जो समस्या है उसमें आपको काफी हद तक आराम मिल जाता है। लेकिन एक दिन करने से ये समस्या नहीं हटेगी, आपको क्या है कि रेगुलर एक से दो महीने तक ऐसा करना पड़ेगा। तीसरी बात, आपको अपने शरीर में क्या है पोषक तत्वों की जो कमी हो रही है उसको पूरा करना है, यानी कि आपको अपनी डाइट में सुबह और शाम अगर पॉसिबल है तो सुबह में, नहीं तो शाम में आप कभी भी गाजर, चुकंदर, पालक, इन सारी चीज़ों को अच्छे से उबाल कर इनका जूस निकाल कर पी सकती हैं। इससे भी क्या है कि आपको व्हाइट डिस्चार्ज की जो समस्या हो रही है उसमें आपको काफ़ी हद तक आराम मिल जाएगा। इसके साथ ही जैसे कि महिलाओं को ये समस्या हो रही है तो कुछ बातों का ख्याल रखना है। आपको क्या है कि अपनी योनि की हाइजीन को मेंटेन करना है, यानी कि साफ सफाई करनी है। जब भी आप टॉयलेट करने जाती हैं आपको साफ पानी से धोना है और साफ सुथरे कपड़े से अपनी योनि को साफ रख करना है और सुखा लेना है। दूसरी बात, दिन में दो से तीन बार आपको अपने इनर वियर को चेंज करना है, जिससे कि ये जो बैक्टीरिया इससे निकल रहे हैं वो अंदर तक ना जाएं और आपको ये समस्या ना हो। उम्मीद करती हूँ इन तरीकों को अपनाकर आपको जो सफेद पानी यानी कि व्हाइट डिस्चार्ज की समस्या हो रही है उसमें काफी हद तक आराम मिल जाएगा। लेकिन फिर भी अगर आपको आराम नहीं मिलता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क कर लेना चाहिए, क्योंकि ये समस्या अगर लगातार बनी रहती है तो इससे आपको काफी सारी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद ये इन्फॉर्मेशन आपको अपने लिए यूजफुल जरूर लगेगी। अगर वीडियो यूजफुल लगता है वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।